Hello guys, welcome back to another video. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो business ओनर्स हैं या जो इंडियन business ओनर की हम बात करें, स्पेशली बी और सी क्लास के जो business ओनर्स हैं वो ग्रो क्यों नहीं कर पा रहे हैं, इस टॉपिक पे हम आज बात करने वाले हैं। और इस टॉपिक पे बात करने का मतलब सिर्फ ये है क्योंकि मैंने आज एक बी क्लास सिटी के एक ऐसे क्लाइंट से बात की जो मेरे प्रोस्पेक्ट थे, जिनको अपने business को ग्रो करना था और वो नहीं कर पा रहे थे। क्या उनको प्रॉब्लम आ रही थी, क्या रीज़न थे जिसकी वजह से वो अपने उसको ग्रो नहीं कर पा रहे थे, दूसरा माइंडसेट कैसा था उनका, इस सब के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो बेसिकली ये जो मेरे प्रोस्पेक्ट थे, ये बेसिकली एक आयुर्वेदिक इंस्टीट्यूट रन करते हैं। आयुर्वेदिक थेरेपीज़ जो होती हैं, जो केरला पद्धति की थेरेपीज़ होती हैं, मसाज थेरेपीज़ होती हैं, वो सब ये यू नो प्रोवाइड कराते थे। इसके अंदर ये काम करते थे, हेल्थ you know issues से रिलेटेड मसाज हो गई, या फिर आपका आई विजन है या विजन लॉस से रिलेटेड मसाजेस हैं उसके ऊपर काम करते थे। प्लस स्ट्रेस बस्टर हो गया, या you know आपने भी सुना होगा एक लीच थेरेपी होती है, आयुर्वेदा के रिलेटेड है, ये केरला पद्धति की है। तो ये लोग इन तरीके की सर्विसेज को प्रोवाइड कराते थे। जब मैंने इनसे बात किया तो जो हमें मेजर प्रॉब्लम समझ में आई, ना तो इनकी कोई वेबसाइट थी, ठीक है, ना ही कोई लैंडिंग पेज था। इसके अलावा इनकी जो गूगल लिस्टिंग थी, मतलब गूगल माई business की जो लिस्टिंग थी वो थी तो सही, बट वो प्रॉपरली ऑप्टिमाइज नहीं थी। ना तो उसके अंदर इनकी कोई वेबसाइट लिस्ट मतलब लिंक थी, ना उनका कोई उनका प्रॉपर एड्रेस अपडेटेड था। इसके अलावा फेसबुक पेज भी नहीं था और इंस्टाग्राम तो था ही नहीं। इसके अलावा मैंने इनसे बात की आ, कि आप क्या चाहते हैं, मतलब आपको क्या चाहिए एक्चुअली में, आपको कितनी ग्रो करना है, कितनी लीड्स आपको पर डे चाहिए सो दैट आपको हम एक पर्टिकुलर रिजल्ट प्रोवाइड करा सकें। तो जब मेरी इनसे बात हुई तो उन्होंने बोला कि मेरा अभी जो स्टाफ है वो छः लोगों का स्टाफ है, मतलब हम एक मसाज को कंप्लीट करने में डेढ़ घंटा लेते हैं। मतलब जो आयुर्वेदिक पद्धति से जो इनकी मसाज होती है, जो बॉडी मसाज होती है, उसमें ये वन पॉइंट हाफ आवर्स का टाइम लेते हैं। तो जैसे इनके पास छः लोगों की टीम है तो ये नियर अबाउट पंद्रह मसाज दिन में आसानी से कर सकते हैं। और उसके हिसाब से अगर हम साल मंथली देखें तो कुछ फोर फिफ्टी मतलब चार सौ पचास की मसाजेस ये आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। अब जब इनसे मैंने बात की कि भाई आपकी जो टारगेटेड ऑडियंस है ये कौन कौन हो सकता है, तो जो टारगेटेड ऑडियंस थी इनके हिसाब से जो टारगेट ऑडियंस थी वो छः महीने का बच्चा और एक अस्सी साल का बुज़ुर्ग भी इनका क्लाइंट हो सकता था। मतलब काफ़ी ब्रॉडर इनका you know as था जिसके अंदर ये टारगेट कर सकते थे। इसके अलावा जो इनकी मसाजेस थी या जो इनकी सर्विसेज थी वो बड़ी ही आ, मतलब आज की डेट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उस तरीके की थी, जैसे कि you know stress busters buster एक मसाज थेरेपी है इनकी। आ, एक पर्टिकुलर you know ladies के लिए जो वीमेन होती हैं जिन्होंने न्यूली जिन जिनके यहाँ अभी कुछ बेबी हुआ है और उसके बाद उनको एक मसाज लगती है, वो वाली मसाज जैसे कि हम लोग अभी छोटे बच्चे को जब वैक्सीनेशन कराते हैं ऐसे ही आयुर्वेद में भी एक वैक्सीनेशन होता है, वो उनके पास है। इसके अलावा लीच थेरेपी और ऐसी बहुत सारी सात आठ तरीके की सर्विसेज और मसाजेस इनके पास अवेलेबल थी, ठीक है। तो प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा है, एज लिमिट का भी कोई वो नहीं है, लोकेशन पूरे इंडिया को टारगेट करना है, आ, क्योंकि लोग बाहर से आते हैं इनके हॉस्पिटल पर इस तरीके की मसाज कराने के लिए, क्योंकि ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है, ठीक है। तो पूरी इंडिया से लोग इनके पास आते हैं और जो जो भी नियर बाय लोगों को लगता है कि भोपाल पास में है, इंदौर पास में है या नागपुर पास में है, अकॉर्डिंगली लोग रीच करते हैं। दिल्ली से, पुणे से लोग इनके पास आते हैं, ठीक है। तो रीच का भी कोई इशू नहीं था। तो इनकी जो टारगेटेड ऑडियंस थी वो भी ब्रॉड थी और जो एज लिमिट थी वो भी काफ़ी ब्रॉड है, ठीक है। जब इनसे बात की कि आप किस पर्टिकुलर लोकेशन को टारगेट करना चाहते हैं, तो उन्होंने बहुत सारे लोकेशन बताई, जैसे कि भोपाल, इंदौर, जबलपुर, नागपुर, सागर, छिंदवाड़ा, दिल्ली, मुंबई। काफ़ी ब्रॉड टारगेट लोकेशन इन्होंने लेके लेके ये टारगेट करना चाहते थे। फिर जब इनसे बात की कि आप अभी अपने business को किस तरीके से मैनेज कर रहे हैं, मतलब अभी आपके पास जब क्लाइंट्स आते हैं तो आप उनको कैसे मैनेज करते हैं, तो इनका जो जवाब था वो था कि हम अभी पेन पेपर या रजिस्टर में लिखते हैं और हार्डली एक्सेल भी हम मैनेज कर पाते हैं। मतलब नॉर्मली तो जो क्लाइंट आ गए उनका सिंपली नोट कर लिया, ठीक है, और फिर उनको सर्विस दे दी एंड दैट्स इट, ठीक है। मैंने इनसे बात की कि आपकी कोई वेबसाइट है या कोई लैंडिंग पेज है, कुछ भी नहीं था, ना वेबसाइट है ना लैंडिंग पेज है। सबसे बड़ी बात, ये जो कम्युनिटी से आते हैं, जो हस्बैंड वाइफ इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को रन कर रहे हैं, वो था डॉक्टर्स, ओके, बट इनका गूगल लिस्टिंग भी नहीं था, इनका फेसबुक पेज भी नहीं बना था एंड इनका इंस्टाग्राम पेज तो था ही नहीं, ठीक है। ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है आज की डेट के business ओनर्स का कि आप पढ़े लिखे होने के बाद भी आपको डिजिटल चीज़ों का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। तो इसको ज़रूर इम्प्लीमेंट करिए। आप यूट्यूब में देख सकते हैं थोड़ी बहुत चीज़ें और उसके अकॉर्डिंगली भी अपना Facebook page, Google my business पे अपने business को लिस्ट कराना या इंस्टाग्राम पेज आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। तो ये भी नहीं था इनका, ठीक है। अब मैंने जब इनसे बात हुई कि आपके पास अभी डेली विजिट कितनी होती हैं, तो जो इनकी डेली विजिट थी वो मात्र दस विजिट इनके पास अभी हो रही हैं डेली, और उसमें से भी कन्वर्जन अगर आप ये मान के चले तो तीन से चार लीड ही कन्वर्ट होती हैं। लोग आते हैं, पूछते हैं और चले जाते हैं, बट जो लीड कन्वर्जन था, कन्वर्जन है वो एक से दो या तीन चार कभी कभी ऐसा हो जाता है। इनकी जो प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो साढ़े सात सौ से लेकर दो हज़ार तीन हज़ार तक की मसाज ये चार्ज करते हैं, मतलब ये अच्छे अच्छा यू नो अमाउंट है, ठीक है। फिर मैंने इनसे पूछा आपके पास रिकरिंग business कैसे आता है, मतलब एक बार अगर किसी ने आपसे मसाज कराया तो क्या कोई आपको वापस आता है या रिपीट कस्टमर्स आते हैं आपके पास? तो इनका जो जवाब था वो बड़ा अजीब सा था कि हाँ कुछ आ जाते हैं कुछ नहीं आते हैं। तो बेसिकली ये रिटारगेटिंग इनका बिल्कुल पुअर था, ठीक है। फिर मैंने उनसे पूछा कि आपका जो फॉलोअप मैनेजमेंट है, आप कैसे अपने क्लाइंट्स को फॉलोअप करते हैं, उनका किस तरीके से मैनेज करते हैं फॉलोअप्स को, तो वो बिल्कुल भी जीरो था, कोई फॉलोअप मैनेजमेंट नहीं था। इसके अलावा जो उनकी टीम है, जो उनके सेल्स के लोग हैं, जो इन हाउस और आउटसाइड मतलब मार्केट में जाते हैं, उनका कोई भी you know management नहीं था। मतलब सेल्स टीम मैनेजमेंट की बात कर लीजिए, टास्क मैनेजमेंट की बात कर लीजिए, कुछ भी नहीं था। इसके अलावा अपॉइंटमेंट मैनेजमेंट का भी कोई सिस्टम नहीं था, ठीक है। और सबसे last and final lead management का कोई भी कॉन्सेप्ट अभी ये लोग यूज़ नहीं कर रहे थे, ठीक है। तो ये मेरा इनके साथ डिस्कशन हुआ। अकॉर्डिंगली मैंने इनको एक पूरा you know इनको एक प्लान बना के दिया कि आपको किस तरीके से ये सब चीज़ें करना चाहिए और क्या-क्या हमें इम्प्लीमेंट करना होगा। हम एक अगर व्यू लेके चले कि कितने टाइम तक आप इस तरीके की एक्टिविटी में पैसा लगाना चाहते हैं, मतलब आप अपने business को डिजिटली प्रमोट करना चाहते हैं, तो जो व्यू था वो तो था लॉन्ग टर्म कि मैं मैं बारह महीने भी लगा सकता हूँ, मैं अठारह महीने भी लगा सकता हूँ और हो सकता है मैं हर महीने भी आपको पे करने के लिए रेडी हूँ। अब दोस्तों मेरे को जस्ट सवाल है आपका, जो मैंने सबसे शुरू में भी बोला था कि इस तरीके के जो बी क्लास और सी क्लास सिटी के जो लोग होते हैं उनकी ग्रोथ क्यों नहीं हो पाती है। आप इन सब चीज़ों का जितना भी मैंने आपको अभी जो बताया है, इन सब चीज़ों का एक जनरल कितना कॉस्ट लेना चाहिए, आप प्लीज़ कमेंट करके बताइए, ठीक है। और बीइंग अ डॉक्टर, अगर आप एक डॉक्टर हैं, आप एक हॉस्पिटल रन कर रहे हैं और एक अपने business को प्रमोट करना चाहते हैं, तो आपको पर मंथ इस तरीके की एक्टिविटी में कितना पे करना चाहिए। आ, अगर आप एक डिजिटल मार्केटर हैं और मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करें, बताएँ कि कितना हमको चार्ज करना चाहिए। तो मैंने उनको जो भी चार्ज करा, जो भी मैंने उनको अमाउंट बताया, चार्ज तो नहीं बोलूँगा बट जो भी उनको अमाउंट बताया, जो भी मैंने कोटेशन दिया, वो उनको बहुत हाई लगा। बहुत हाई लगा मतलब एक अगर हम बात करते हैं कि जैसे आपके पास पाँच या छः लोग काम कर रहे हैं, आपका स्टाफ है, डेफिनेटली आप एक एम्प्लॉय की सैलरी तो इसमें बंद कर सकते हैं, राइट। आप, आप ले सकते हैं कि यार मैं एक एम्प्लॉय की सैलरी डिजिटल मार्केटिंग में या इस तरीके की जो सर्विसेज होती हैं उसमें खर्च करूंगा, क्योंकि इसका जो इम्पैक्ट होता है वो बहुत लॉन्ग टर्म तक रहता है। आपके एम्प्लॉय छोड़ के जा सकते हैं, ठीक है, बट इस तरीके के जो भी you know activities होती है, डिजिटल एक्टिविटीज़ होती हैं, चाहे वो फिर वेबसाइट की हम बात करें, लैंडिंग पेजेस की बात करें, फेसबुक ऐड की बात करें, गूगल एड्स की बात करें, हम लिस्टिंग्स की बात करें, हम किसी भी तरीके की एड कैंपेन की बात करें, फिर वो चाहे व्हाट्सअप ऑटोमेशन हो, एसएमएस ऑटोमेशन हो, लीड मैनेजमेंट की बात करें, अपॉइंटमेंट और you know management की बात करें, आपके फॉलोअप्स की, आपके you know recurring clients को, को लेके आना, या किसी भी तरीके की एक्टिविटी अगर आप करें तो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ पैसा लगाना होगा, ठीक है। और ये इतना ज़्यादा भी नहीं होता, ये होता है सिंपली एक आपकी एम्प्लॉय की सैलरी के बराबर, डिपेंडिंग अपॉन आपकी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी से किस तरीके की डील होती है, राइट।
तो मेरा ये वीडियो बनाने का मतलब ये था कि अगर आप एक business owner हैं तो आप अपने business में ज़रूर इन्वेस्ट कर रहे हैं, बिल्कुल करते रहिए, लेकिन सही जगह पे भी इन्वेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। कहने का मतलब मेरा सिर्फ इतना है कि आप अपने business को प्रमोट करने के लिए ज़रूर पैसा लगाएं, फिर चाहे वो ऑफलाइन प्रमोट करें चाहे वो ऑनलाइन प्रमोट करें, बट प्रमोट ज़रूर करें। अगर आप ऑनलाइन प्रमोट करेंगे तो आपको आज की डेट में आसानी से अच्छे खासे क्लाइंट मिल सकते हैं, क्योंकि आपको भी पता है फेसबुक एड्स, गूगल एड्स कितने पावरफुल हैं आज की डेट में, सारी दुनिया इसका फ़ायदा उठा रही है। और आप सिर्फ एक छोटा माइंडसेट लेके अगर ये सोच रहे हैं कि आप अभी 10, 15, 20 हज़ार रुपये खर्च करें कर देंगे तो आपको बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। तो माय डियर फ्रेंड, ये लॉस नहीं है, ये आपकी डिजिटल फाउंडेशन क्रिएट हो रही है, उस पर आप पैसा ज़रूर खर्च करें। अपने पैसे को इन जगहों पे लगाएंगे तो आपको आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। और आप ज़रूर नहीं किसी भी किसी से भी काम करा सकते हैं, आप एक दो तीन चार एजेंसी ओनर से बात करिए, वो आपको प्रॉपर कोटेशन देंगे, आप बार्गेन करिए और उसके अकॉर्डिंगली फिर सही डिसीजन लेके उसको इम्प्लीमेंट करिए। लेकिन अपने ब्रांड को प्रमोट करना चाहते हैं, अपने business को ग्रो करना चाहते हैं, तो हंड्रेड परसेंट आपको डिजिटली अपने आप को इनेबल करना होगा, अपने business की डिजिटल फाउंडेशन क्रिएट करना होगी, तभी आप सर्वाइव कर पाएंगे। जो लोग ऑफलाइन मार्केटिंग कर रहे हैं, जो लोग you know traditional way में मार्केटिंग कर रहे हैं, ग्रोथ उनकी बहुत कम है एज़ कंपेयर टू जो लोग डिजिटली अपने आप को प्रमोट कर रहे हैं या ग्रो करना चाहते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को और हो सके तो शेयर करें। Thank you, good night.